वेल तो हे गाईस वेलकम टू माय चैनल माने में स्पंकस तो वेल आप लोग का स्वागत है नौर्मी रेस्लिंग में इस वीडियो के अंदर डिसकस करने वाले हैं डब्लोडी के हिल्टन को लेकर and also Brock Lesnar के return से related भी एक काफी बड़ी update है इस बार में भी बात करेंगे और NXT के अंदर देखने को मिल चुका है काफी बड़ा injury जो कि हमें एक बड़े superstar का तो इस बार में भी बात करेंगे and और भी अच्छी खासी update होने वाली है इंडिया के events से related भी तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को subscribe नहीं किया तो बाई subscribe कर लो latest updates और ऐसी interesting videos के लिए okay so चलते फिर टॉपिक पर आते हैं टॉपिक की शुरुआत करते हैं first of all so यह है बैके लिंच को लेकर तो जैसा कि हम सभी लोग जानते कि बैके लिंच और टिफनी स्टाटन की जो फ्यूड है वह हमें बहुत ही मतलब एक तरीके से कहते तो एनेक्स्टी के शोर से शुरुआत होते भी दिखाए देती है फिर इसके बाद पेबैक के अंदर भी छोटा बहुत अपिरियंस देखने को मिलता है टिफनी का बैके लिंच से confrontation देखने को मिलता है तो आज के एने नेक्स्टी के अंदर जहां पर बैके लिंच वर्सेस टिफनी स्टैटन देखने को मिलने वाला है अब लेट सी भाई क्या हमें यहां पर बैके लिंच एक्च्वल में प्रूफ करते वे दिखाए देती है या फिर बैके लिंच एक्च्वल में हमें यहां पर चांपियन बन और यह भी NXT से related ही है तो भाई NXT का हमें यहाँ पर जो main event देखने को मिलता है Braun Breaker और Vaughner के बीच में यह एक no disqualification match था लेकिन इस no disqualification match के अंदर एक काफी बड़ा controversial चीज देखने को मिलता है जहाँ पर Vaughner काफी बुरी तरीके से injured होते दिखाए देते हैं और वहीं पर NXT का शोग खतम भी होते वे दिखाए दे जाता है तो इस match के दोरान हमें यहाँ पर एक scene देखने को मिलता है जिस time पर Braun Breaker अपने हाथों में still step लेते हैं और Vaughner निचे जो की still steps के उपर गिरे होते हैं उसके उपर उनके सर पर directly वो उस still steps से attack करते हैं इसके बाद पूरा blackout हो जाता है जो की TV screen और उसके बाद यहाँ पर NXT का शोग खतम होते वे दिखाए दे जाता है अब उसके बाद actually मैं क्या कुछ देखने को मिला था है तो किसी को भी नहीं पता लेकिन शोग खतम होने के बाद यहाँ पर कुछ photos कुछ clips देखने को मिलती ह जहाँ पर Vaughner का जो सर है वो फट चुका है वो सर इदम से फट चुका है और Vaughner को तुरंत वहाँ से hospital लेके गया फटा फट मतलब ले जाया गया वहाँ से medical team की तरफ से local hospital में वहाँ पर ले जाके भरती कर दिया गया है अब भाई Braun Breaker का यह intentionally देखने को मिला यह storyline का part था इ भाई यह काफी खतरनाक चीज़ एक तरीक से देखे तो क्योंकि भाई रियली में उन्होंने एक बंदे को injured कर दिया हर्टी कर दिया पुरा एक तरीक से सर फोड दिया तो यह कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है होप करते कि Vaughner ठीक हो और इनको लेकर कोई medical update आती ह तो मैं जरूर आप लोगों को inform कर दूँगा बढ़ते वैसे अगले update की तरफ तो यह update हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है All Elite Wrestling को लेकर तो जैसा कि हम सभी लोग जानते कि All Elite Wrestling के जो CM Punk है अब वो All Elite Wrestling के नहीं रहे उनको company से निकाल दिया गया है यानि कि जो हमें यहाँ प company से निकाल दिया गया है अब यहाँ पर CM Punk AW के पार्ट नहीं रहे उनको अलमुनी सेक्शन में डाल दिया गया है उनकी जो merchandise भी रही थी merchandise को भी बेचना बंद कर दिया गया है All Elite Wrestling की तरफ से ओफिशली बात करें दो CM Punk को हर जगह से All Elite Wrestling में से निकाल दिया गया है यह कुछ यहाँ पर AW से लेकर मतलब CM Punk को लेकर update देखने को मिल रहा है इसके उपर भी आपके thoughts बता देना और बात कर लेते हैं अगले update की तो यह है Hilton को लेकर तो भाई यह updates तो मुझे लगता कि बहुत दिनों से आ रहे है कि इन superstar का Hilton देखने को मिलेगा अब कब देखने को मिलेग और यह तीनों superstar as a hill काम करते हुए दिखाए देंगे and मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत जलकिया देखने को सिर्व हो चुकी है क्योंकि Drew McIntyre और Jay Uso वाली जो फ्यूड देखने को मिल रही है उसमें लग रहा है कि भाई Drew McIntyre है आप धीरे-धीरे हील वाला character बनते जा रहे हैं तो ऐसे में यहां पर Drew का एक तरिके से कह सकते है कि Hilton स्टार्ट हो चुका है और बाकी दो superstar जो है रक्वाल और ब्यांका इनका कब तक देखने को मिलता है यह भी देखना इंट्रेस्टिंग रहेगा बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ तो यह अपडेट है WDK इंडिया के इवेंट को लेकर तो WDK जो इंडिया का इवेंट देखने को मिल रहा है इसको लेकर एक superstar confirm होते वे दिखाए दे चुके हैं और वो superstar कोई और नहीं वो हैं Shanky Singh मतलब इंडिया के जो बंदे हैं Shanky Singh वो confirm हो चुके हैं वो हमें देखने को मिलेंगे WDK इंडिया के इवेंट को लेकर अपडेट देखने को मिल रहा है बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ तो ये अपडेट है WDK जो की Brock Lesnar को लेकर तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि Brock Lesnar फिलाल के टाइम पे जो उनकी injury वाली situation है जिसकी विसे वो हमें WDK से बाहर देखने को मिल रहे हैं नहीं तो उनका fast lane के अंदर match हमें जरूर देखने को मिलता तो ऐसे में यहाँ पर fast lane के अंदर तो वो नहीं देखने को मिलेंगे लेकिन crown 12 के अंदर बताया जा रहा था कि वो हमें देखने को मिल सकते थे लेकिन यहाँ को भी लेकर कुछ confirm नहीं है यानि कि Brock Lesnar देखने को मिलेंगे या फिर नहीं देखने को मिलेंगे इसको लेकर कु यहाँ पर उस टाइम पर Brock Lesnar के situation को देखने को मिलने वाली है मतलब Brock Lesnar का क्या कुछ situation है उस situation के हिसाब से वहाँ पर show में Brock Lesnar को रखा जाएगा अगर situation सही नहीं होगी तो वहाँ पर Brock Lesnar को Crown Jewel event के अंदर भी नहीं रखा जाएगा that means के एक तरीके से कहें तो bad news भी है और good news भी है मतलब bad news इसके है कि हो सकता है सादम इस Brock Lesnar ना देखने को मिले good news यह भी है कि chances यह भी है कि Brock Lesnar देखने को मिल भी सकते है अब देखते वैसे क्या होता उस टाइम के situation के Brock Lesnar के उपर depend करेगा तो आप लोग का क्या thoughts से इंस्तारी updates को लेकर comment बता देना वीडियो अगर सही लेगी तो या लाइक करो, share करो, subscribe करो जो भी करना कर सकते हो मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए, bye bye everyone guys